बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। जी फ्रेंड्स, आज हम करने जा रहे हैं लेसन नंबर 154 और आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे प्रोनाउन की लास्ट टाइप को, और वो है Reciprocal Pronoun. इससे पहले प्रोनाउन की मैं सभी टाइप्स आपको एक एक करके करवा चुकी हूँ। आज हम करेंगे Reciprocal Pronoun. इस वीडियो में देखेंगे Reciprocal Pronouns क्या होते हैं, कौन से होते हैं और इनका यूज़ कैसे किया जाता है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सबकी एक राय चाहिए। मुझे बहुत सारे स्टूडेंट्स ने कहा कि आप हमें इनकी एक्सरसाइजेस भी करवाएं। आप मुझे इन बॉक्स में अपनी राय दें कि क्या जो मैंने ये वीडियोस करवाई हैं नाउन्स के बारे में, प्रोनाउंस के बारे में, इनकी एक्सरसाइज करवानी चाहिए। अगर आपको ज़रूरत है, अगर आप प्रैक्टिस करना चाहते हो तो मुझे इनबॉक्स में ज़रूर बताइएगा। फिर इंशाल्लाह जो जो टॉपिक हमने पार्ट्स ऑफ स्पीच के किए हैं उनसे मुतालिक फिर मैं वीडियोस बनाऊंगी एक्सरसाइज की। ठीक है, चलें वीडियो का स्टार्ट करते हैं। जी फ्रेंड्स, Reciprocal Pronoun को Urdu में कहा जाता है बाहमी ज़मीर। ठीक है, सबसे पहले इनकी डेफिनेशंस देखते हैं। बाहमी अमल या ताल्लुकात को ज़ाहिर करने के लिए एक बाहमी ज़मीर या Reciprocal Pronoun इस्तेमाल होता है। इंग्लिश में इसकी डेफिनेशन है, a reciprocal pronoun is used. एक Reciprocal Pronoun इस्तेमाल होता है टू एक्सप्रेस, जाहिर करने के लिए, अ म्यूचुअल एक्शन, एक बाहमी अमल और रिलेशनशिप और ताल्लुक। ठीक है, एक Reciprocal Pronoun जो है ये एक बाहमी अमल या ताल्लुक को जाहिर करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, एक तो होगी इसकी ये डेफिनेशन, दूसरी है ये वाली डेफिनेशन। इसको अच्छी तरह समझिएगा, मैं बहुत अच्छे तरीके से आपको समझाती हूँ। फ्रेंड, पहले इंग्लिश में देखते हैं। A reciprocal pronoun is a pronoun. एक Reciprocal Pronoun जो है वो एक प्रोनाउन होता है, एक इसम ज़मीर है, which is used, जो इस्तेमाल किया जाता है, टू इंडिकेट, जाहिर करने के लिए, निशानदेही करने के लिए, दैट के टू और मोर पीपल, के दो या ज़्यादा लोग, आर कैरिंग आउट और हैव कैरिड आउट, कर रहे हैं या कर चुके हैं, एन एक्शन, एक काम, ऑफ सेम टाइप, एक ही किस्म का, ठीक है, एक ही नौइयत का, एक ही टाइप का, It means कि Reciprocal Pronoun जो है एक इसम ज़मीर है जो ये निशानदेही करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है कि दो या ज़्यादा लोग एक ही किस्म का काम या एक ही नौइयत का अमल अंजाम दे रहे हैं या अंजाम दे चुके हैं। With both receiving the benefits और कॉन्सिक्वेंसेस, ठीक है, दोनों हासिल कर रहे हैं फ़ायदे और कॉन्सिक्वेंसेस कहते हैं नतीजे को, कि फ़ायदे और नतीजे हासिल कर रहे हैं दोनों, किसके? ऑफ that action, उस काम के जो वो दोनों काम कर रहे हैं उसके फ़ायदे और उसके नतीजे दोनों को मिल रहा है, ठीक है, सिमल्टेनियसली एक ही वक्त में या बैक वक्त, ठीक है, एक ही वक्त में दो बंदे या दो से ज़्यादा बंदे जो भी काम कर रहे हैं या कर चुके हैं, ठीक है, और उसके जो फ़ायदे और जो नतीजे मिलते हैं एक ही वक्त में, उनको जाहिर करने के लिए जो प्रोनाउन इस्तेमाल होता है उसको कहा जाता है Reciprocal Pronoun, ठीक है। Any time something is done और गिवन, जब भी कोई काम किया जाता है या दिया जाता है इन रिटर्न बदले में, Reciprocal Pronouns आर यूज्ड, तो Reciprocal Pronoun को इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। अब ये चीज़ आपको आगे एग्जाम्पल में समझाती हूँ जी फ्रेंड। अब यहाँ पे एक एग्जाम्पल है, जैसे देखें, Ali is smiling at Faisal, Ali Faisal पर मुस्कुरा रहा है, and Faisal is smiling at Ali, और फैसल अली पर मुस्कुरा रहा है। अब अली और फैसल दोनों क्या काम कर रहे हैं? दोनों मुस्कुरा रहे हैं, दोनों का काम एक ही है, ठीक है, और दोनों एक दूसरे पे काम कर रहे हैं मुस्कुराने का, ठीक है। जब इस नौइयत के काम हो, जब इस तरह का काम हो, तो आपने क्या करना है, फिर हमने Reciprocal Pronoun का इस्तेमाल करना है। कैसे? जैसे यहाँ पे देखें, Ali and Faisal are smiling, Ali और फैसल मुस्कुरा रहे हैं, एट ईच अदर, एक दूसरे पर, ठीक है। यहाँ पे ईच अदर क्या है, ये Reciprocal Pronoun है, ठीक है। जब दो या दो से ज़्यादा बंदे एक ही नौइयत का काम कर रहे हो, एक ही टाइप का काम कर रहे हो, तो फिर हम क्या करते हैं, वहाँ पे जुमले को बड़े को छोटा करके वहाँ पे Reciprocal Pronoun का इस्तेमाल कर दिया जाता है, ठीक है। The smile is reciprocated by the other. Ji friend, there are only two reciprocal pronouns, सिर्फ दो तरह के Reciprocal Pronouns हैं। वो कौन कौन से हैं? एक है ईच अदर और दूसरा है वन अनदर।
ईच अदर का मतलब है एक दूसरे, वन एंड अदर का मतलब भी है एक दूसरे। ठीक है, सिर्फ ये दो Reciprocal प्रोनाउंस हैं, दोनों का मतलब एक ही है, एक दूसरे। ठीक है, अब देखना यह है कि इन दोनों का इस्तेमाल कैसे किया जाता है। ईच अदर को कहाँ किया जाता है और वन एंड अदर को कहाँ किया जाता है। जी फ्रेंड, पहला पॉइंट है the reciprocal pronouns refer mostly to people, कि Reciprocal प्रोनाउंस जो हैं ये ज़्यादातर लोगों का हवाला देते हैं। ठीक है, but they can also be applied to animals और थिंग्स, लेकिन इनको जानवरों और चीज़ों के लिए भी अप्लाई किया जा सकता है। ठीक है, Reciprocal प्रोनाउंस को ज़्यादातर लोगों के लिए इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है, लेकिन इनको जानवरों और चीज़ों के लिए भी अप्लाई किया जा सकता है। ठीक है, ये बात माइंड में रखिएगा। अब देखते हैं use of each other. Each other का इस्तेमाल। Each other is used in the sentence, each other का इस्तेमाल किया जाता है जुमले में when there is need to show, जब दिखाने की ज़रूरत होती है, two people performing same action, जब दो लोग एक ही काम सरंजाम दे रहे हों। ठीक है, जब दो लोग एक ही काम कर रहे हों तो उसको दिखाने के लिए ईच अदर का इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, यूज ऑफ वन एंड अदर, और वन एंड अदर का इस्तेमाल कैसे किया जाता है? One another is use in the sentence, one another का इस्तेमाल जुमले में किया जाता है when there is need to show, जब दिखाने की ज़रूरत होती है मोर देन टू पीपल, जब दो से ज़्यादा लोग परफॉर्मिंग सेम एक्शन, एक ही काम कर रहे हों या परफॉर्म कर रहे हों। ठीक है, एन अदर का इस्तेमाल जुमले में तब किया जाता है जब एक ही काम दो से ज़्यादा लोगों का दिखाने की ज़रूरत होती है। ठीक है, दोनों में मेन डिफरेंस क्या है? ईच अदर का इस्तेमाल किया जाता है जब दो लोग एक ही काम सर अंजाम देते हों। ठीक है, और वन एंड अदर का इस्तेमाल तब किया जाता है जब दो से ज़्यादा लोग एक ही काम कर रहे हों। जी फ्रेंड्स, नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, Reciprocal pronoun is used, कि एक Reciprocal प्रोनाउन इस्तेमाल किया जाता है to shorten a long sentence, एक लंबे जुमले को छोटा करने के लिए, by not repeating the same action done by two और मोर पीपल, वो काम जो दो या दो से ज़्यादा लोग कर रहे हों। एग्जाम्पल देखें, Saad is waving to Ali, कि साद अली को हाथ लहरा रहा है, वेव कर रहा है, and Ali is waving to Saad, और अली साद को वेव कर रहा है। ठीक है, साद की तरफ हाथ लहरा रहा है, साद अली को कर रहा है और अली साद को हाथ लहरा रहा है, तो यहाँ पे दोनों एक ही काम कर रहे हैं, तो ये वेविंग वेविंग दो मरतबा आ गया। अब इनके एक ही काम को दोबारा रिपीट ना किया जाए तो हम क्या करेंगे? हम करेंगे Saad and Ali are waving, कि साद और अली लहरा रहे हैं टू ईच अदर एक दूसरे को। ठीक है, अब दोनों का काम एक ही है, हमने वेविंग को बार बार नहीं लिखा। इससे बचने के लिए हमने लंबे जुमले को छोटा कर दिया है और हमने सेम एक्शन को दोबारा नहीं लिखा। ठीक है, तो हमने फिर क्या किया, हमने टू ईच अदर एक दूसरे को हमने Reciprocal Pronoun का इस्तेमाल किया। ठीक है, दूसरी एग्जांपल देखें, three people are playing football, तीन लोग फुटबॉल खेल रहे हैं। इन द ग्राउंड, ग्राउंड में, by sharing from first to second, second to third and third to first. ठीक है, शेयर करके फुटबॉल को, किससे? पहले को दूसरे से, दूसरे को तीसरे से, तीसरे को पहले से। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए लोग, तीन लोग फुटबॉल खेल रहे हैं ग्राउंड में, वो पहला दूसरे को शेयर कर रहा है, दूसरा तीसरे को कर रहा है, तीसरा पहले को। अब कितना लंबा जुमला बन गया। ठीक है, तो हमने इसको शॉर्ट किया कैसे? दे आर प्लेइंग फुटबॉल, वो फुटबॉल खेल रहे हैं, इन द ग्राउंड, ग्राउंड में, बाय पासिंग, ठीक है, दे कर, टू वन एंड अदर, एक दूसरे को। ठीक है, बाय शेयरिंग कह लो, बाय पासिंग कह लो, टू वन एंड अदर, एक दूसरे को दे कर। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए हमने first to second, second to third, third to first, इतना लंबा जुमला है, इसको शॉर्ट कर दिया कैसे? Reciprocal Pronouns के जरिए। और यहाँ पे Reciprocal Pronouns कौन सा है? वो है वन एंड अदर। ठीक है, इस तरह Reciprocal Pronoun जो है एक लंबे जुमले को छोटा करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है ताकि एक ही काम को दोबारा ना लिखा जाए। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट है we can also use Reciprocal Pronouns with their possessive forms, कि हम Reciprocal Pronouns को उनकी पोजेसिव फॉर्म के साथ भी इस्तेमाल कर सकते हैं। कैसे? By adding the apostrophe S at the end of reciprocal pronoun. ठीक है, कैसे? Reciprocal Pronoun के आखिर पर अपोस्ट्रोफी एस लगाकर, देखिए ईच अदर है ना और वन एंड अदर, तो यहाँ पे हमने ये अपोस्ट्रोफी लगा दिया, अपोस्ट्रोफी और साथ एस। ठीक है, तो यहाँ पे ये इसकी पोजेसिव फॉर्म बन जाएगी Reciprocal Pronoun की। सच एज, जैसा कि each others and one another's. Examples देखें, Sana and Amina can wear, Sana और आमिना पहन सकती हैं ईच अदर्स बैंगल्स, एक दूसरे की चूड़ियां। अपोस्ट्रोफी और एस, इसका मतलब बन जाएगा का की के।
ठीक है, एक दूसरे की चूड़ियां। Sports persons can wear one another's clothes, कि स्पोर्ट्स के जो लोग हैं, बंदे हैं, वो एक दूसरे के कपड़े पहन सकते हैं। यहाँ पे वन एंड अदर्स क्लॉथ्स, एक दूसरे के कपड़े। ठीक है, इस तरह हम Reciprocal प्रोनाउंस को उनकी पोजेसिव फॉर्म के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं। जी फ्रेंड, नेक्स्ट पॉइंट है in order to use reciprocal pronouns in the sentence, जुमले में Reciprocal प्रोनाउन का इस्तेमाल करने के लिए there must be the use of two or more people, things or groups, के दो या ज़्यादा लोग, चीज़ें या ग्रुपों का इस्तेमाल ज़रूरी है। परफॉर्मिंग द सेम एक्शन, जो एक ही काम कर रहे हों। ठीक है, जुमले के अंदर हम Reciprocal प्रोनाउन को तब इस्तेमाल कर सकते हैं जब दो या ज़्यादा लोग या चीज़ें या ग्रुप एक ही काम कर रहे हों। ठीक है, तो तब हम Reciprocal प्रोनाउन को इस्तेमाल कर सकते हैं। We can not use reciprocal pronouns, क्या हम Reciprocal प्रोनाउन को इस्तेमाल नहीं कर सकते with I, you, he, she and it. In pronouns के साथ हम Reciprocal प्रोनाउन का इस्तेमाल नहीं कर सकते। क्यों? Because reciprocal pronouns require multiple nouns and pronouns, क्योंकि Reciprocal प्रोनाउंस को ज़्यादा नाउन्स की, इसमों की या ज़्यादा प्रोनाउंस की ज़रूरत होती है। ठीक है, दो लोग हों या दो से ज़्यादा लोग हों तो तब हम Reciprocal प्रोनाउन का इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, to share the feeling और एक्शन, फीलिंग्स यानी एहसासात या कोई भी काम शेयर करने के लिए। तो इस वजह से हम जुमलों में I, you, he, she, it जब हों तो तब हम Reciprocal प्रोनाउन इस्तेमाल नहीं कर सकते। ठीक है, अब यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स हैं, जैसे देखें two girls pushed each other, दो लड़कियों ने एक दूसरे को धक्का दिया। अब देखें दो लड़कियों की बात आ रही है तो ईच अदर, ठीक है, एक लड़की ने दूसरी को पुश किया, दूसरी ने पहली को किया। अब इस तरह जुमला बनाने की बजाय तो हमने शॉर्ट कर दिया कि दोनों लड़कियों ने एक दूसरे को धक्का दिया। जब दो लड़कियां, दो लोगों की बात हो तो तब हमने क्या करना है, ईच अदर का इस्तेमाल करना है। ठीक है, Sana and Sara love each other, Sana और सारा एक दूसरे से मोहब्बत करती हैं। दो होगी ना लड़कियां, सना और सारा, तो हम ईच अदर का इस्तेमाल करेंगे। The people in the party greeted one another, party में लोगों ने एक दूसरे को मुबारकबाद दी। ठीक है, अब लोगों ने, लोगों में कितने बंदे आ गए, दो से ज़्यादा आ गए ना। जब दो से ज़्यादा लोगों की बात हो रही हो तब आपने वन अनदर का इस्तेमाल करना है। ठीक है, two students in exam copied from each other, कि इम्तिहान में दो तलबा ने एक दूसरे से कॉपी की या नकल की। दो स्टूडेंट्स की बात हो रही है तो ईच अदर आ जाएगा। ठीक है, my sisters love one another, कि मेरी बहनें मोहब्बत करती हैं एक दूसरे के साथ, वेरी मच बहुत ज़्यादा। अब यहाँ पे नहीं बताएगा कितनी बहनें, बहनें हैं, दो से ज़्यादा होंगी। ठीक है, दो हों तो ईच अदर आएगा। अब ज़्यादा है नहीं बताया गया तो हम कहेंगे one another. Sara and Sana has given golden rings to each other, कि सारा और सना ने एक दूसरे को सुनहरी अंगूठियां दी हैं। सारा और सना दो लड़कियां हैं तो हमने ईच अदर का इस्तेमाल करना है। ठीक है, जब बात दो लड़कियों के काम करने की हो रही हो, दो बंदों की बात हो रही हो, तब हमने ईच अदर का इस्तेमाल करना है। और जब बात दो से ज़्यादा लोगों की हो रही हो तब हमने वन अनदर का इस्तेमाल करना है। अब यहाँ पे कुछ और एग्जाम्पल्स हैं। टीचर्स वर टॉकिंग, असातिज़ा बातें कर रहे थे, वन अनदर एक दूसरे के, अबाउट द एग्जाम इम्तहान के बारे में, कि असातिज़ा इम्तहान के बारे में एक दूसरे से गुफ्तगू कर रहे थे। अब असातिज़ा ज़्यादा टीचर्स हैं, ठीक है, तो हमने वन अनदर का इस्तेमाल किया। Faisal and Asad were laughing, कि फैसल और असद हंस रहे थे, ऑन ईच अदर एक दूसरे पर, in the school ground school के ग्राउंड में। ठीक है, फैसल और असद दो लोग हैं, ठीक है, तो हमने ईच अदर का इस्तेमाल किया। Me and my friend has shared a gift, मैंने और मेरे दोस्त ने एक तोहफा शेयर किया, टू ईच अदर एक दूसरे के साथ, ऑन न्यू ईयर नए साल पर। ठीक है, मैंने और मेरे दोस्त ने नए साल पर एक दूसरे को तोहफा दिया या शेयर किया। ठीक है, तो यहाँ पे हमने दो लोगों की बात हो रही है, मैंने और मेरे दोस्त दो, तो हमने ईच अदर का इस्तेमाल किया। ठीक है, seniors have congratulated one another, कि सीनियर लोगों ने या सीनियर बंदों ने मुबारकबाद दी वन अनदर एक दूसरे को, ऑन their farewell party अपनी अलविदाई पार्टी पर। ठीक है, अब सीनियर्स हैं, यहाँ पे तादाद नहीं बताई गई, it means ज़्यादा हैं, तो यहाँ पे हमने वन अनदर का इस्तेमाल करना है।
ठीक है? कस्टमर्स आर फाइटिंग कि ग्राहक जो हैं या जो कस्टमर हैं वो लड़ रहे हैं टू वन अनदर एक दूसरे के साथ फॉर अ सिंगल प्रोडक्ट सिर्फ एक प्रोडक्ट के लिए, ठीक है? कस्टमर एक सिंगल प्रोडक्ट के लिए एक दूसरे से लड़ रहे हैं। ज़्यादा कस्टमर्स हैं, ठीक है? तो यहाँ हमने वन अनदर का इस्तेमाल किया। आज के लिए इतना ही काफ़ी है। अगर कुछ प्रॉब्लम लगे, कुछ समझ ना आए तो इनबॉक्स में ज़रूर पूछिएगा। अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।